तो जब एक क्रेचर किसी लड़की को अपने वश में कर ले और अपने खुन की प्यास बुजाने के लिए वो उसी लड़की से मडर करवाएं तो क्या होगा क्या वो लड़की खुद पर कंट्रोल रख पाएगी और आखिर वो क्रेचर ऐसा क्यों कर रहा है यही हम आज की इस कहानी में देखने वाले हैं वर्निंग वेलकम टू हरोलेंड अगर आप पहले बार इस चैनल पर आएं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरू हो जाना इस मूवी की स्टाटिंग में हम देखते हैं कि दुनिया जब शुरू हुई थी तब धर्ती पर सिर्फ पानी और लावा ही था धिरे धिर लाइफ प्रोड्यूस होने लगी और सभी क्रेचर रिप्रोड़क्शन करने लगे लेकिन एक क्रेचर ऐसा भी था जिसने रिप्रो गाउं के सरकस के तरफ आती है जहां पर एक ड्राइवर बिली उस लेपट को सरकस में ले आया था फिर उसे वहाँ पर एक वैनिटी वैन में एक बहुत खूपसर लड़की नजर आती है जैसे वो चुपके से देख रहा था और बिली को देखकर सरकस का मालिक निक उसके पा वाफे मांगता है क्योंकि उसके वज़े से निक ने यांका पर गुस्सा गया था और यांका फिर लेपड को देखने जाती है पर वो लेपड यांका को देखकर अजीब भीव कर रहा था और धर भी रहा था फिर रात को ट्रेनर्स दो टैगर के साथ सरकेस के प्रेक्टिस कर रहे थे और यांका प्रेक्टिस के लिए लेटो चुगी थी जिस वज़े से निक फिर से यांका की इंसल्ट करता है और जब यांका टैगर के साफ में प्रेक्टिस करने की कोशिश करती है तो दूनों टैगर यांका से डर रहे थे और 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 नहीं मान रहे थे और वे यांका अपर अटेक भी खर रहे हैं जिस वजह से यांका डरकर वहां से चलियाती है अब रात को बिली यांका से मिलना आता है और यांका बिली को किस करने लगती है और लेकिन इ file निए गुष सो रही ती और निकाम करा और ट्रेनर के मुताबिक लेपड खुद वहां खुद बखुद एक्स्प्लोड हो जुका था और लेपड की ऐसी हलत किसने की यह जानने के लिए सरकस के सब भी लोग फिर वेन में सो रही यांका को इस बारे में कुछ पता नहीं था उस हो रही यांका के पास एक अजिब क्र लगता है कि वो प्रिगनेंट है और इसलिए यह यहांका अपना समन लाकर सरकस को छोड़कर वहां से दूर चल याती है अब किसी तर यहांका का पता लगा कर निक उसे मिलने चाता है लेकिन यहांका निक को चाकु से स्टेफ करके माँ डालती है उब दोसर रूम में चली आती है यंका के बेट में वही ख्रेचर था जो कि यांका से बात भी करता है और वह ख्राइचर यंका को अड़र दे रहा था कि यांका अपने बॉइफरेंड निक का खोन पिये यांका उस ख्रेचर की बात नहीं माना चाहती थी तो खुद को चाकु से इस्टेप करने के कोई और फिर अपना सामान लेकर यांका वहां से जाने लगते है राष्टे में यांका को एक ہोमलिस आदमी दिखाई कुन पेने को कहते है अब कहानी 2 महीने के बाद से शुरू होती है सेमे रिचर्ड नाम का एक आदमी दिखाई दिखाई जाता है रिचर्ड का उसके गल्फेंड सूजी के साथ मिस अंडरस्टेडिंग चल रहा था और सूजी के रेस्टोंट में रिचर्ड लंच करने के जाता है और वहाँ पर उसे यांका दिखती है यांका उसी रेस्टोंट में वेटरस थी और रिचर्ड यांका से अटेज्ड ह हो जुका था वो यांका को फॉलो करके रेस्टरांट के स्टोरेज रूम तक चला जाता है लेकिन वहाँ पर सूजी भी आ जाती है तो इसलिए रीचेट को वहाँ से निकलना पड़ता है अब रात को काम खतम होने के बाद में वो क्रेचर किसी को मारने के लिए यांका को कह र ओलती है कि उसको अपने पास पर बारे में कुछ भी याद नहीं है तो यांका को उसके घर के बाहर तक चोड़ने के ला जाता था और फिर किल्स चल जाती है फिर अगले दिन तक यांका खुद को कंट्रोल नहीं कर पा रही थी और क्रेचर की बातों में आकर वो एकादमी को मा डलती है और फिर उसका वो खुन भी रहती है यांका जब अपने घर पर वापस आती है तो रीचर्ड उसके घर के बाहर इंतजर कर रहा था फि तब ही वहाँ पर रीचर्ड आ जाता है और यांका को शादी के लिए प्रोपोस करता है अचानक से यांका अपना आपक हो देती है और रीचर्ड को चाकुट से स्टेप करके मा डालती है फिर उसी डाइम को डोर पर नौक करता है और यांका जाकर डोर खुलती है लेकिन व पर कहानी फिर 6 मेने के बाद आती है जहां पर यांका का पेट बढ़ा हो चुका था और यांका अब एक केप की ड्राइवर थी एक आदमी यांका की कार में बेटता है पर यांका कहीं औरी कार को ले जा रही थी और इस वजे से वो आदमी भी डर रहा था यांका को रास्ते मे एक आदमी और दिखाई देता है जिसके ऊपर यांका अपने कार को चला जीती है और कार से निकल कर उस आदमी को तब तक मारती है जब तक कि वो आदमी मर नजाए ये सारी चीजें वो कार में बेटा हुआ आदमी देख लेता है और डर कर कार से निकल जाता है लेकिन एक ट्र कर यांका कार को स्टार्ट करने के कुशिश करती है लेकिन कार स्टार्ट नहीं होती है फिर कुछ टाइम बाद वहाँ पर एक मेकेनिक मार्क आता है और अचानक यांका मार्क के ऊपर ही कुन की उल्टी कर देती है मार्क किसी तर एक केप को रुख कर उसमें यांको को बिठा लगती है ड्राइवर का ध्यान बटकने के वज़े से उस कार का एक्सिंट हो जाता है और ड्राइवर महीं पर मारा जाता है यांका फिर कार से निकलती है और भ्योश हो जाती है यांका को जब होश आता है तो यांका देखती है कि वो बुड़ी ओरत सेरेना के घर पर है और य यांका एक पार्क में रिस्ट कर रही थी और तब यांका के पेट के अंदर का क्रेचर यांका से कहता है कि डिलीवरी के बाद में उसे भी क्रेचर समंदर में चले जाएंगे और हो क्रेचर यांका को बस एक बार यूमन बलड को बिलाने को कहता है यांका देखती है कि पार्क को ब्योश करके उसका खून पीती है फिर वो उसी बस को चला कर वह से निकल जाती है यंका को फिर क्रेचर से पता चलता है कि डिलीवरी के बार में क्रेचर जब समंदर में जाएगा तो वहाँ पर समंदर के पानी में वो मिलकर कई सारे क्रेचर बन जाएंगे और कुछ असाल जाती है और डॉक्टर यंको को बचाने की कोशिश करते हैं लेकिन यंका के अंदर के क्रेचर की वज़े से यंका फिर से जिन्दा हो जाती है और डॉक्टर की बाड़ी को वो एक्स्प्लोड कर देती है और एंबुलेंस के ड्राइवर को भी मा डालती है अब उसी टाइम यंका उस क्रेचर को भी डिलिवर करती है लेकिन यंका ये देखकर हैरान थी कि उसने एक नॉर्मल बेबी को पैदा किया था फिर वो रास्ता से जा रही एक दूसरी गाड़ी को चुरा कर यंका अपने बेबी को लाकर वहां से जाने लगती है फिर कुछ दोड़ जाकर यं में जाता हो देखकर यांका भी उस बस के अंदर चलिया आती है और ison करेजर को दूड़ने लगती हैं फिर उस बस के लड़के यांका को दिखकर उसके साथ में म Näसज भया करने लगते हैं और तवियो NH condition Bus Carly byaler को पकड़ लिता है यांका happens को समालने की कोशिश करती है लेकिन बस एक जगर पर टकरा कर ब्लास्ट हो जाती है फिर अगले सुबह वो क्रेचर समंदर के अंदर चला जाता है और यह मूवी यह पर एंड हो जाती है दोस्तों इस मूवी में हम देखा कि धरते की जब शुरुआत हुई तो सभी स्पीशिस रिप्रोड करने के लिए क्रेचर यांका को चुना जिसके बद में यांका क्रेचर की गुलाम बन गई थी और क्रेचर के कहें अनुसार वो लोगों को मारकर उनका कुन पिना लगी थी वो क्रेचर यूमन का बलड़ पीकर जिन्द रहता था और एंडिंग में क्रेचर समंदर के पानी म मिलकर वो creature के creatures में divide हो जाएंगे और कुछ असालों में वे सभी इंसानों को मार कर दर्टि पर उनके जगले लेंगे तो I hope दोस्तो आपको ये वीडियो जुरू पसंदा होगा दोस्तो वीडियो पसंदा हो तो वीडियो को लाइक करके कमेंट जुरू करना और अगर आप पहली पर मेरे इस चैनल पर आ रहे हैं तो चैनल को सब्स्राइब करके जूरू जाना मैं जल्द ही आपके लिए और भी ऐसे इंटरस्टिंग वडियो लेकर आना आना हूँ तो अब मैं आपसे मिलूँगा अगले वडियो में